भारत गौरव आचार्य श्री pulak sagar ji गुरुदेव के प्रवचन और लेटेस्ट धार्मिक भजन व कार्यक्रम निशुल्क देखने व सुनने के लिए हमारे YouTube channel Jinsharnam media को आज ही सब्सक्राइब करें।
किसी के प्रति नेगेटिव सोच आ जाए, निकाल दो उसको। वो नेगेटिव सोच सारी रात आपको सोने नहीं देगी और आपके रिश्तों में खटास पैदा कर देगी। ध्यान रखिए, नहीं क्यों नेगेटिव सोच लाना, क्यों नकारात्मक सोच लाना। तुलसी या संसार में भांति भांति के लोग, सब सो हिल मिल चालिए नदी नाव संजो। किसका नंबर कब आ जाए कोई नहीं कह सकता है। कोरोना में कितने चले गए मालूम है आपको? सोचना है आपको। अभी मैं ये पुस्तक देख रहा था कि इस साल जो संतों का दीक्षाएं हुई हैं, संतों की समाधियां हुई हैं, विचार करिए कितने छिहत्तर साधुओं का मरण हो गया इस साल में। सेवेंटी सिक्स देवलोक हो गया उनका। मैं इसको पढ़ रहा था अभी। आज हमारे पास पंद्रह सौ छब्बीस साधु हैं, उनमें से छिहत्तर केवल दो हज़ार इक्कीस और बीस में चले गए। सब कोरोना से नहीं गए, लेकिन सबके जीवन का अंत तो होता है, सबका अंत हुआ करता है। मान्यवर, जब जाने लगो ध्यान रखना, जाने से पहले पुण्य संचय करना। कौन जाएगा मरने के बाद साथ? मम्मी पापा, भाई बहन, पतिदेव, पत्नी, बच्चे, पड़ोसी, नौकरी, पैसा, रुपया, कपड़े, सोना, चांदी, क्या जाएगा बोलो? शरीर किसे बटोर रहे हो जो नहीं जाना है? किसे छोड़ रहे हो जो जाना है? ध्यान रखें, घाटे का सौदा कर रहे हो या फायदे का? कैसे बनिया हो तुम लोग जीवन में? घाटे का बनिया कभी घाटे का सौदा करता है क्या? पूरी जिंदगी भर घाटे का सौदा कर रहे हो, फायदे का सौदा करो। जो साथ जाना है वही हमारी अपनी असली कमाई हुई दौलत हुआ करती है। विचार कर, एक बात सोचना, हर आदमी के सपने होते हैं ना, मैं ये बनूंगा, मैं वो बनूंगा, मैं सीए बनूंगा, मैं डॉक्टर बनूंगा, मैं इंजीनियर बनूंगा, मैं ये बनूंगा, मैं राजनेता बनूंगा, मैं प्रधानमंत्री बनूंगा। विचार करो, यदि आपसे पूछा जाए सीए बनने से के बाद क्या होगा? क्या होगा? शादी होगी, फिर क्या होगा? बच्चे होंगे, फिर क्या होगा? मकान बनेगा, फिर क्या होगा? बच्चे पालेंगे, फिर क्या होगा? वो बड़े हो जाएंगे, फिर क्या होगा? उनकी शादी कराएंगे, फिर क्या होगा? उनके बच्चे होंगे, फिर क्या होगा? क्या होगा फिर? पूछते जाओ अपनी आत्मा से एकांत में बैठकर, इसका नाम सामायिक है। क्या होगा?
उत्तर मिलेगा ये होगा, जो तुमने जिया है वही फिर रिपीट होगा, ध्यान रखना। उसके अलावा और होगा क्या? उनको पाल पाल के बड़ा करो, बुढ़ापे में वही हाथ झटक देंगे, वही आपको सम्मान से नहीं बोलेंगे, फिर क्या होगा? फिर वही जो रोना बचपन में था वही रोना बुढ़ापे में चालू हो जाएगा। होता क्या है लास्ट में जाकर के? कुछ नहीं होता है। आप सोचते हो ना कि धन कमा लेंगे, दौलत कमा लेंगे, किसी ने आपको गाली दे दी, किसी ने आपका अपमान कर दिया, क्या होगा? क्या करोगे? कुछ होने वाला है क्या? कुछ भी नहीं होने वाला है। अपने मन से पूछना कि उसने मेरा अपमान किया, मैं बदला ले लूंगा, फिर क्या होगा? मैं खुश हो जाऊंगा, फिर क्या होगा? क्या होगा बोलो? आपको दुनिया की सब चीजें मिल जाएं, फिर क्या होगा? बोलो क्या होगा? उत्तर दो ना। सब कुछ मिल जाए, जैसा जीवन आप चाहते हैं पूरा वैसा ही मिल जाए, फिर क्या होगा? क्या होगा फिर? शांति से जिएंगे, फिर क्या होगा? फिर लास्ट में उत्तर आएगा, फिर क्या होगा? कुछ नहीं होगा। लास्ट में क्या उत्तर मिलेगा? लास्ट में क्या आंसर आएगा आपके पास? सब कुछ होने के बाद ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, वो हो गया, हो गया, हो गया, हो गया, फिर क्या होगा? लास्ट में तुम्हारी आत्मा से आवाज आएगी, फिर अरे जब कुछ होना ही नहीं है तो काय को माथा पूरी कर रहा है? जब लास्ट में रिजल्ट ही यही आना है कि कुछ नहीं होगा। अब कुछ नहीं होगा तो कुछ नहीं होने के लिए इतना क्यों करते जा रहा है अपनी जिंदगी में, जब कुछ होना ही नहीं है? ध्यान रखना, फिर दुनिया से हमें विदा हो जाना है। ऐसे भगवान का पावन चरित्र, भगवान के पावन गुण, जिन्हें हम यहां बैठ करके अर्घ चढ़ा रहे हैं, यह भावना लेकर के जाएं। ध्यान रखना, कभी किसी बाजार में जाते हो सोना खरीदने के लिए, सोना देख तो लेते हो, अब जेब में पैसा ना हो तो खरीद सकते हो क्या? देख के आ जाओगे। साड़ियां फैला देती हैं ये महिलाएं, ये निकालना, वो निकालना, वो निकालना, वो निकालना, फैला तो पूरी दुकान में देंगी, जब रेट पूछेंगी, हाँ बताते हैं अभी तो घर जाके बता। अरे तो माथा क्यों खा रही थी उसका जब तेरे पर्स में पैसे ही नहीं है, ये निकालो, वो निकालो, ऐसा करो, वैसा करो। वो गाली मन, बेचारा दुकानदार भी क्या करे, मन ही मन तो गाली दे रहा है, पूरा फैला के रख दिया, लिया या कुछ नहीं है। पैसा ना हो तो आप साड़ी नहीं खरीद सकते, पैसा ना हो तो आप आभूषण नहीं खरीद सकते हैं। किसी भी दुकान में जाओ, आभूषण और साड़ियां तो बहुत बड़ी बात है, पैसा ना हो तो आप सब्जी की दुकान से दो रुपए की धनिया भी नहीं खरीद सकते हैं। खरीद सकते हैं क्या बिना खरीदे, बिना पैसे के कुछ मिलता है क्या दुनिया में? लेकिन एक दुकान ऐसी होती है दुनिया में, इत्र की दुकान।
मालूम है, बिना खरीदे भी उस दुकान पे खड़े हो जाओ तो क्या मिलती है? खुशबू मिला करती है ना। उसकी वो सीसी का पैसा लेता है, खुशबू का पैसा थोड़ी लेता है। इत्र की दुकान में चले जाओ, बिना खरीदे भी माल मिल जाया करता है। विचार करिए, इत्र को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? सेंट, है ना। और साधु को क्या बोलते हैं? हैं? वही बोलते हैं ना। मुझे इंग्लिश में इंग्लिश नहीं आती, लेकिन बोलते यही है ना। तो सेंट की दुकान में जाओ तो महक जाते हो, अरे साधु की दुकान में भी आ जाओ, बिना खरीदे तुम्हें सब कुछ प्राप्त हो जाता है। उसके चरित्र से आप महक जाते हो। आज खरीदा है ना किसी ने चौके में, किसी ने दस रुपए का इत्र खरीदा, हाँ ऐसे ही किया होगा, खुशबू तो मिल गई ना। चार महीने का त्याग, एक महीने का त्याग, पंद्रह दिन का त्याग, दो महीने का त्याग, दस दिन की छूट, इतने दिन की छूट मुफ्त में मिला है ना। ध्यान रखिए, संतों के चरणों में बैठकर आचरण फ्री में प्राप्त हो जाता है। और एक बात और याद रखना, फूल बिखर जाते हैं, इत्र बना रहता है, और आदमी चले जाते हैं, चरित्र बना रहता है। जीवन में चरित्र हमारा ऐसा होना चाहिए, हमारे चरित्र में इत्र की खुशबू होना चाहिए, ध्यान रखना। वह व्यवहार अच्छा होगा। चंद प्रभु भगवान जो शीतलता चंद्रमा नहीं दे पाता है, वो चंदा प्रभु के नाम से मिला करती है, ध्यान रखना। यहाँ बैठ करके हम उनको अर्घ चढ़ाएं और एक ही चीज याद रखें, पत्थर की अशुद्धियां निकालो, पत्थर परमात्मा हो जाएगा। आत्मा की अशुद्धियां निकालो, तुम भी सिद्धात्मा होकर के दुनिया से विदा हो जाओगे। आप सबने सुना। अब चलिए, समय बहुत हो रहा है और अर्घ चढ़ाएंगे चंदा प्रभु भगवान को। अब खड़े हो जाइए। दीक्षा के लिए खड़े हो रहे हैं या चढ़ाने के लिए? हाँ महाराज बोले तो बहुत अच्छा, लेकिन थोड़ा गड़बड़ है, अभी ले नहीं सकते। भगवान ने सारी अशुद्धियों को बाहर निकाल दिया, जो शुद्ध स्वरूप था वह उनका भीतर से प्रकट हो जाया करता है। आप सोचिए आपके मन से कितनी अशुद्धियां निकली हैं। गुस्सा आता है? बोलो, इसमें भी झूठ बोल रहे हैं, नहीं आता। आता है? झूठ बोलते हो? बोलो, ईमानदारी से बोलो, भगवान के सामने तो झूठ मत बोलो। झूठ बोलते हो, चोरी करते हो, हैं? ये तो पक्का झूठ बोल रहे हैं। चोरी का अर्थ ये थोड़ी होता है किसी के घर में डाका डाल लेना। चोरी का अर्थ होता है अपने मोबाइल में लॉक लगा के रखना।
किससे छिपा रहे हो? क्या मैसेज आ रहे हैं, क्या कर रहे हो? सबके मोबाइलों में पर्सनल लॉक है कि नहीं है? चोरी तो है घर वालों से, परिवार वालों से। इनकम टैक्स नहीं चुराते हो, वो भी चुराते हो। बिजली का बिल कैसे कम हो जाए, हम ज्यादा जलाएं, ये चोरी नहीं है, टैक्स की चोरी। चोरी कौन नहीं करता है अपने जीवन में? चोरी बड़ी सूक्ष्म हुआ करती है, ध्यान रखना। किसी की वस्तु को देख करके उसे लेने के भाव आ जाना, ये भी चोरी हुआ करती है। चोरी भी करते हो, झूठ भी बोलते हो, परिग्रह है तुम्हारे पास नहीं है, हम्म, बिल्कुल नहीं है तो इधर बैठो, आओ, उधर क्यों बैठे, परिग्रह नहीं है तो। सब कुछ तुम्हारे भीतर है। उसके बाद आदमी बोले कि मैं मोक्ष की यात्रा करूंगा। ध्यान रखिए, विचार करना है आपको, सोचना है। एक टाइम की चाय नहीं छूटती है, दिन भर सिर में दर्द। आज चौके में देखा ना, छह महीने, चार महीने, एक महीने, अरे धत तेरे की। ये थोड़ी कह रहे हैं कि भोजन छोड़ दो, ये कहा जा रहा है कि रात को खाना तो इसमें ही तुमको पसीना निकल आए, क्या बनोगे? भगवान, मोक्ष जाओगे, कल्याण होगा तुम्हारा, तुम्हारी मोक्ष की यात्रा शुरू होगी। ध्यान रखिए, कहां से कल्याण की बातें करोगे? मान्यवर, ये पुण्य संचय कर रहे हैं भक्ति से, भगवान के जीवन को, चंद्र प्रभु भगवान के जीवन को देखने का प्रयास करो। सब कुछ पाया, राजपाट पाया, कहां जन्म हुआ चंदा प्रभु भगवान का? कहां हुआ? है बापी में? कहां हुए चंदा प्रभु भगवान का जन्म कहां हुआ? वाह, उनकी पूजा कर रहे हैं, जन्म स्थान मालूम है। चंद्रपुरी में भगवान का जन्म हुआ। चंद्रपुरी कहाँ है ये भी नहीं मालूम। बनारस से 25 किलोमीटर दूर चंद्र प्रभु, जहां पर चंद्र प्रभु भगवान का जन्म हुआ। महासेन राजा लक्ष्मणा माता के घर में चंद्रमा के समान, चंद्रमा से भी ज्यादा उज्जवल एक तीर्थंकर का जन्म होता है, जिसे चंद्र प्रभु भगवान के, अरे चंद्रमा में तो दाग होता है, लेकिन हमारे चंदा प्रभु में कोई भी दाग नहीं, बेदाग जिंदगी जिन्होंने जी, ऐसे हमारे भगवान दर्पण को देख करके विरक्त हो जाया करते हैं। तुम कितने बार दर्पण देखते हो? आए थे तो देखा था शीशा? नहीं देखा? एक को तो मैं देख रहा था, वो गाड़ी में जो लगा रहता ना गाड़ी देखने का, उसी को घुमा के देख रहा, हेयर स्टाइल संभाल रहा है। इनका वाह रे आदमी, तुझे यहाँ भी चैन नहीं। और ये महिलाएं, ये इंद्राणियां, ये श्राविकाएं बैठे हैं, पर्स में नोट भी होंगे और एक छोटा सा शीशा भी होगा, एक रुमाल भी होगा, चेहरे को देखने के लिए, चमकाने के लिए। विचार कितनी बार से दिन में पांच छह बार तो शीशा देख लेती हो ना? नहीं देखते?
बोलो ईमानदारी से, देख लेती हो? नहीं, शीशा देखना चाहिए, कोई बुरी बात नहीं है। दर्पण देखो, मैं विरोध नहीं करता हूं कि दर्पण नहीं देखना चाहिए। और एक बात याद रखना, जो सुंदर हो, जो बहुत सुंदर हो ना, उसको दिन में पांच बार शीशा देखना चाहिए। कितनी बार? और जो बदसूरत हो उसको दस बार शीशा देखना चाहिए। मैं विरोध नहीं करूंगा दर्पण देखने का, बहुत दर्पण देखो, बहुत शीशा देखो। जो सुंदर हैं उन्हें दस बार पांच बार देखना चाहिए, जो बदसूरत हैं उन्हें दस बार दर्पण देखना चाहिए। जहां टाइम मिले वहीं दर्पण देख लो। क्यों? क्यों देख लो दर्पण? मैं कितना सुंदर, कितना स्मार्ट, कितना हैंडसम, कितना सुंदर दिखता हूं, ये तो देखो ही, वो तो दिखेगा ही, उसकी कोई जरूरत नहीं है उसको इंटेंशन बनाने की। जो सुंदर आदमी हो उसे दर्पण देखना चाहिए कि जितना सुंदर मेरा चेहरा है उतना सुंदर मेरा व्यवहार बन जाए तो मेरा जीवन धन्य हो जाएगा, मेरी जिंदगी सार्थक हो जाएगी। चेहरा सुंदर और चरित्र बदसूरत, चेहरा सुंदर व्यवहार सुंदर नहीं। चेहरे के सुंदर लोग दर्पण में देखा करो कि जितना सुंदर मैं दिखता हूं ना, उतनी सुंदर मेरी वाणी भी होना चाहिए, उतना सुंदर मेरा बोलचाल होना चाहिए, उतना सुंदर मेरा व्यवहार होना चाहिए। और बदसूरत आदमी को दस बार दर्पण देखना चाहिए। क्यों देखना चाहिए? कि दर्पण में वह यह देखे कि देख बेटा, चेहरे की वजह से तो तुझे कोई पूछेगा नहीं, क्योंकि तू ऐसा बदसूरत पैदा हुआ है, काला कलूटा, शकल कुछ है ही नहीं है। विचार करिए, ऐसे देखो कि भाई चेहरे की वजह से तो मुझे इस दुनिया में सम्मान मिलने वाला नहीं है, चरित्र की वजह से तो कोई चेहरे की वजह से तो कोई मेरी जय जयकार करेगा नहीं। दस बार इसलिए देखो कि चेहरा सुंदर नहीं हुआ तो क्या हुआ, जितना बदसूरत मेरा चेहरा है उससे अच्छा मैं अपना चरित्र बना करके जीऊंगा। और ये दुनिया चेहरों को याद नहीं करती, ये दुनिया चरित्र को याद किया कर। चरित्र अच्छा, आप बताइए, विचार करिए, कोई स्त्री बहुत सुंदर है, इतनी सुंदर, इतनी सुंदर, कितनी सुंदर, बोलो बोलो, कौन बोला हमारी जैसी है? बहुत सुंदर स्त्री है, बहुत अच्छा चेहरा है, कश्मीर की कली है, लावण्य की धनी है। लेकिन एक बात बताओ, यदि उसका बोलचाल अच्छा नहीं है, उसकी भाषा अच्छी नहीं है, तो चेहरे की सुंदरता कितनी देर अच्छी लगेगी? बोलो, एक सुंदर चेहरे को आप कितनी देर देखना चाहोगे?
एक दिन देखो, दो दिन देखो, तीन दिन देखो, चार दिन देखो, एक दिन लगेगा यार क्या वही वही चेहरा दिखते रहता है। ज़्यादा सुंदर चेहरा ज़्यादा देर अच्छे नहीं लगा करते हैं। लेकिन एक लड़की बिल्कुल काली ढाली है, देखने में सुंदर नहीं है, बहुत खूबसूरत नहीं है, लेकिन बोलती है तो ऐसे बोलती है मुंह से फूल झर रहे हों। बड़ों को सम्मान देकर बात करती है, छोटों को प्यार देकर के बात करती है, इसका व्यवहार बहुत अच्छा है। एक बात बताइए, चेहरे की सुंदरता ज्यादा दिन चलती है या व्यवहार की सुंदरता ज्यादा दिन चला करती है? आदमी का व्यवहार अच्छा होना चाहिए, आदमी का आचरण अच्छा होना चाहिए, आदमी का चरित्र अच्छा होना चाहिए। सदियों सदियों महका करता है चरित्र, ध्यान रखना। चंदा प्रभु भगवान को आज हम याद कर रहे हैं, चंदा प्रभु भगवान की हम पूजा कर रहे हैं, आज से अरबों वर्ष पहले हुए। उनका चेहरा याद है क्या अपने को? देखा ही नहीं होगा, पता ही नहीं है, मूर्ति में देखा है, ओरिजिनल चेहरा याद है क्या चंदा प्रभु भगवान का? नहीं। ध्यान रखना, हमारा धर्म, हमारी संस्कृति, हमारा भारत चेहरों को पूजने वाला नहीं। हजारों लाखों वर्ष पूर्व हुए चंदा प्रभु के चरित्र को आज सारी दुनिया पूजा करती है। आज उनका, उनके चरित्र की पूजा हो रही है, उनके गुणों की पूजा हो रही है, उनके गुणों की आराधना हो रही है। अभी पूछा ना क्या चढ़ा रहे हैं, भगवान के गुणानुवाद कर रहे हैं। गुण पूजे जाते हैं, चरित्र पूजा जाता है, व्यवहार पूजा जाता है, धन दौलत या माया नहीं पूजी जाती है। ध्यान रखना, ज्यादा गोरे गोरे होने से भी कुछ नहीं होता है। चूना कितना गोरा होता है, चूना देखा है कितना गोरा होता है? एक चम्मच मुंह में डालो पता पड़ जाएगा गोरा क्या होता है। और काली काली जामुन खा लो तो खाने का मजा अपने आप आ जाया करता है। उसमें गुण है, चूने में गुण नहीं है। चूना तो गाल को फाड़ करके रख देगा। ध्यान रखना, चरित्र हमारा अच्छा होना चाहिए।